हेलो फ्रेंड, आप सभी का आपके ही यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Navy SSC ऑफिसर के ऑनलाइन फॉर्म को कैसे करना है। तो चलिए आज इस वीडियो में बात कर लेते हैं किस प्रकार से आप ऑनलाइन कर सकते हैं, जो कि आपका स्टार्टिंग डेट सत्ताईस जनवरी से स्टार्ट होकर दस फरवरी को लास्ट हो जाएगा। इसमें किसी प्रकार का एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देना है, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म भरा रहा है। जहाँ पे अगर डेट ऑफ बर्थ की अगर बात करते हैं तो दो जुलाई उन्नीस सौ संतानवे से लेकर एक जनवरी दो हज़ार तीन के बीच में जिसका भी डेट ऑफ बर्थ होगा वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे पचास दिया गया है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन का, तो क्वालिफिकेशन के देख लीजिए यहाँ पर क्या दिया गया है। तो यहाँ पर आप भरने के लिए आप कम से कम सिक्सटी परसेंट आपका इंग्लिश में होना चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ के अंदर, और साथ में इनमें से कोई भी एक एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो नीचे दिया गया है ये चार में से आप अगर किसी भी यहाँ पर अगर आपके पास होगा तो अप्लाई कर सकते हैं, चाहे बीटेक हो चाहे बीई हो, कंप्यूटर साइंस के अंदर, IT के अंदर सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, चाहे आप कंप्यूटर साइंस एम एस सी से की हो, एम सी ए की हो या एम टेक की हो कंप्यूटर साइंस में, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए कैसे करना है आपको बताते हैं, और डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, आप जाइएगा, इस पर ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको दो तरीका से ऑप्शन मिलेगा आपको आपका इनरोलमेंट करने का, जहाँ पे आपको आधार कार्ड का वर्चुअल आईडी या साथ में आपको आधार कार्ड से लॉगिन कर सकते हैं या उसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास आधार कार्ड का है तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड पे क्लिक करने वाला हूँ। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको एक फ़ोटो आईडी का यहाँ पे डिटेल डालना है और साथ में उसका नंबर डालना है, उस पर कैप्चा भरने के बाद सेव पे क्लिक करना है। अभी फोटो आईडी में क्या क्या डाल सकते हैं, जैसे आपका वोटर आईडी कार्ड हो गया, driving licence, PAN card, tenth twelfth का मार्कशीट या उसको पासिंग सर्टिफिकेट या पासपोर्ट पासपोर्ट का आपको मार्क डिटेल। तो चलिए यहाँ पे मैं टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट का डिटेल यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको इसका फोटो नंबर जो होता है वो आपको मार्कशीट नंबर वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद कैप्चा जो दिखता है उस कैप्चा को यहाँ पे आपको भर देना है। तो ये कैप्चा यहाँ पे भरने के बाद फिर आपको यहाँ पे सेव का ऑप्शन दिखेगा, आपको सेव पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे देखिए, अच्छा ये फोटो आईडी पहले से दिखा रहा है तो इसको और कुछ भी नंबर लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर आपको कैप्चा भर देना है। उसके बाद आपके सामने पर्सनल डिटेल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको अपना नाम देना है, फर्स्ट नाम, मिडिल नाम और लास्ट नाम। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद अपने पापा का या मम्मी का नाम लिखना है। उसके बाद गार्जियन का नाम देना है, कोई ज़रूरी नहीं है, अगर दे भी सकते हैं दे दीजिए, नहीं तो वो दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालने की ज़रूरत है तो डेट ऑफ बर्थ डालिए। उसके बाद नेशनलिटी होगा, आपके इंडियन होंगे, डोमिसाइल यानी कौन सा स्टेट से बिलोंग करते हैं, बिहार से हैं या कहीं और से भी हैं, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको मेल फीमेल का सिलेक्शन करना है, आप क्या है, मेल है फीमेल है। उसके बाद मैरिड के बारे में पूछा है, क्या मैरिड है कि सिंगल है, वो उसके बारे में पूछ रहा है। अपना एक पहचान देना है जिसमें कि आपको बताना है कि यहाँ पर कहीं कटा हुआ है, कहीं मोल है, कहीं पे जला हुआ निशान है, ठीक है। उस प्रकार एक ही देना जरूरी है, दो देना जरूरी नहीं है। उसके बाद आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे आना होगा, जहाँ पे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछेगा आपका। ये ट्वेल्थ फॉर्म है तो आपको ट्वेल्थ जो भी आपका साइंस है तो साइंस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पूछेगा ट्वेल्थ साइंस पे क्लिक करते या आपका स्ट्रीम क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या बायोलॉजी है, तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले इसे अप्लाई कर रहे थे वहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद एडिशनल क्वालिफिकेशन देने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अकाउंट डिटेल्स पर क्लिक करते ही आपको ईमेल आईडी पूछा जाएगा, जहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी देना है जो वैलिड होना चाहिए, वो चालू भी होना चाहिए। उसके बाद अपना पासवर्ड यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपको एग्जाम्पल के तौर पर पासवर्ड में कैपिटल लेटर होना चाहिए, स्मॉल लेटर भी होना चाहिए, साथ में एल आपका नंबर भी होना चाहिए, साथ में at the rate hash star जो भी आपको देखने को मिले आप वो दे सकते हैं। उसके बाद कैप्चा को भरने के बाद I agree दो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, आपको दोनों पे क्लिक करना है। उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। तो चलिए इसको रजिस्टर करते हैं। उसके बाद जैसे ही क्लिक करेंगे सेव के ऊपर आपके सामने यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि आपका जो डिटेल यहाँ पे ईमेल पे भेज दिया गया है और यहाँ पर आपको वेरीफाई करना होगा। तो उस पर क्या करना है, आपको अपने ईमेल पे जाना है, वहाँ पर आपको वहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करने के बाद वहाँ पर सेव करना चाहिए था। उसके बाद आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर जो लॉगिन करने का जो ऑप्शन है वहाँ पर आपको खुल जाएगा। जहाँ पर आप कैसे देख सकते हैं, यहाँ पर फुल नहीं दिख पा रहा है मोबाइल पे, तो आप यहाँ देखिएगा अगर गूगल क्रोम पे यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर थ्री डॉट जो दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आप क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपका जो डिटेल होगा वो पूरा फुल्ली तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब ईमेल पर आपको ओटीपी होगा, आप वहाँ वेरिफिकेशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको ईमेल पे मैसेज आ जाएगा, जहाँ पे आपको यहाँ पर क्लिक here का जो ऑप्शन है आपको उस पर क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करते आप कोई भी एक ब्राउजर का इस्तेमाल कर लीजिए जहाँ पे आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा, जहाँ पे आपको मोबाइल वेरिफिकेशन पूछा जाएगा, यानी आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा। तो यहाँ पर ओटीपी है वहाँ पे मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास जो ओटीपी आ चुका है वो यहाँ पे हमने लिख दिया। उसके बाद यहाँ देखेंगे यहाँ पे आपको कैप्चा भरना बोलेगा, फिर कैप्चा को इसको फिर यहाँ पे फिलअप कर देना है जो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। अगर सही होगा तो यहाँ पर आपको कंफर्म हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा कुछ गलती है तो सही कर लेते हैं। जैसे ही कैप्चा वेरीफाई होगा आपका और ओटीपी वेरीफाई का यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली आप कंफर्म हो चुका है और आप यहाँ पर आप उसको लॉगिन कर सकते हैं। तो लॉगिन कैसे करेंगे, फिर से आपको जो यही स्टेप आएगा आपको बिहार को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैप्चा दिख रहा है, फिर इस कैप्चा को भर लेना है और फिर यहाँ से आपको लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। फिर आपका ईमेल आईडी, आप, आपका यहाँ पासवर्ड होगा वो होगा और फिर यहाँ पे कैप्चा, इसको फिर कैप्चा को यहाँ पे भर देना है। तो यहाँ पे मैंने इसको भी भर लिया। अब उसके बाद आपको लॉगिन का जो ऑप्शन है लॉगिन पे क्लिक करना है। भरने के बाद अब यहाँ आपका जो डिटेल है वहाँ पे खुलेगा, जहाँ पे आप आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन का अब उसके बाद यहाँ देखेंगे आपका क्वालिफिकेशन आपका यहाँ पे मांगा जाएगा। क्वालिफिकेशन डिटेल में क्या है, जैसे कि आप ग्रेजुएशन में फॉर्म भर रहे हैं तो ग्रेजुएट आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि बीटेक ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, तो आपको यहाँ बीटेक होगा, आपको बीटेक सेलेक्ट करना है, या अगर एमटेक है तो एमटेक सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि आपका बीटेक में कौन सा स्ट्रीम था या कौन सा ब्रांच था, तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए वैकेंसी है तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे मैंने सेलेक्ट किया हूँ। उसके बाद पूछ रहा है आपको पासिंग ईयर आपका कब का है, बीस का है, बाईस का है, इक्कीस का है, या जो भी आपको यहाँ पर अपना सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पूछ रहा है कि अभी फाइनल ईयर में है या फाइनल में पास हो चुके हैं, तो मेरा कंप्लीट हो चुका था, कंप्लीट पे क्लिक करेंगे। अगर जिस बच्चे का फाइनल ईयर में है तो उनको इन फाइनल ईयर पे सिलेक्ट करके पाँच सेमेस्टर तक का जो भी आपको यहाँ नंबर है या सी जी पी जो आया आपको वहाँ पे सिलेक्ट करना होगा।
उसके बाद पूछ रहा है जो भी आपको मार्क्स मिले हैं वो परसेंटेज में है या सीजीपीए में है, तो जो भी आपका सीजीपीए सिस्टम है तो परसेंटेज सिस्टम है जो आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसा मेरा परसेंटेज सिस्टम यहाँ भी है और सीजीपीए मैं सीजीपीए पे क्लिक किया। उसके पूछ रहा है कि आपका कैंडिडेट आप क्या रेगुलर पढ़ रहे हैं, डिप्लोमा है या इंटीग्रेटेड है, तो मेरा रेगुलर रेगुलर कोर्स है तो सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि पाँच सेमेस्टर तक आपका कितना परसेंटेज या सीजीपीए कितना था, आपको वो लिख देना है। तो मेरा एट पॉइंट नाइन तो एट पॉइंट नाइन लिखा। उसके बाद पूछ रहा परसेंटेज आपका कितना है, तो यहाँ परसेंटेज मेरा एट्टी फोर परसेंट हो गया। कैसे किया, तो मैंने एट पॉइंट नाइन को नाइन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। हाँ, एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये चीज़ होता है कि अगर किसी बच्चे का अगर सीजीपीए सिस्टम अगर नहीं दिया है तो वो क्या करेंगे कि किस प्रकार से कन्वर्ट करना है इसको, तो उसको मात्र टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, जो किसी नोटिफिकेशन की तरह मेंशन भी किया गया है कैसे कन्वर्ट करना है। जैसे यहाँ देख सकते हैं लिखा अगर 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 यूनिवर्सिटी और बोर्ड अगर किसी प्रकार का फॉर्मूला नहीं बनाया है तो आप डायरेक्टली सीजीपीए को टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एट पॉइंट नाइन से भी आप टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको एट्टी नाइन परसेंट पहुँच जाएगा। उसके बाद पूछ रहा है कि सीजीपीए टोटल सेमेस्टर यानी कि वन टू एट सेमेस्टर में टोटल मिला कितना सीजीपीए आया वो आपको यहाँ लिख देना है। उसके बाद परसेंटेज पूछ रहा है तो आपको टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए या आपको जो बोर्ड या यूनिवर्सिटी जो आपको फॉर्मूला बना के दिया उस पर मल्टीप्लाई करके दे दीजिए। उसके बाद पूछ रहा है कि अपलोड करना है सीजीपीए से परसेंटेज कन्वर्जन सर्टिफिकेट कैसे किया गया वो बोल रहा है अपलोड करना है। अगर जिस भी बच्चे के पास अगर ये सर्टिफिकेट नहीं है तो डायरेक्टली यहाँ भी लिखा है कि अपलोड कर दीजिए सर्टिफिकेट को जो आपका कह सकते हैं ग्रेजुएशन का, यहाँ पर अगर अगर सीजीपीए से परसेंटेज में कन्वर्जन करने का फॉर्मूला नहीं है तो। और उसके बाद ग्रेजुएशन का मार्कशीट जो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए वन टू एट सेमेस्टर का सभी कंसोलिडेटेड होना चाहिए, आपको इसमें यहाँ पर अपलोड कर देना है जो कि दो एमबी से कम का होना चाहिए। उसके बाद आपका यूनिवर्सिटी का नाम पूछेगा क्या कौन यूनिवर्सिटी से पास किए हैं, कॉलेज का नाम क्या आपका है, कौन सा स्टेट से बिलोंग करता है आपका कॉलेज, जिला कौन सा कॉलेज का आपका है। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है क्या ये आपका डिग्री से आई जो है आपका ए आई सी टी या यू जी सी से मान्यता प्राप्त है, तो अगर मान्यता प्राप्त है उस पर टिक करना, अगर नहीं है तो उसको ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि ट्वेल्थ का डिप्लो ट्वेल्थ या डिप्लोमा का मार्कशीट को अपलोड करना है एक एम बी के अंदर में, तो वो अपलोड कर देंगे। फिर पूछा ट्वेल्थ में आपका कौन सा क्वालिफिकेशन है, ट्वेल्थ साइंस से कंप्लीट की है या ट्वेल्थ अदर यानी कि B S C B com है या बी ए है। उसके बाद डिप्लोमा साइंस या डिप्लोमा इन अदर है, जो भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ ट्वेल्थ का क्वालिफिकेशन डिटेल मांगा जाएगा, जो कि मार्क्स सिस्टम था या सी जी पी सिस्टम था, वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पूछेगा कि आपका जो भी सब्जेक्ट का नाम यहाँ देख रहे हैं, आपको यहाँ पर टोटल नंबर भरना है, कितना ऑब्टेंड हुआ है वो भरना है। अगर मान लीजिए कोई सब्जेक्ट आपका इसमें नहीं दिख रहा है, छः सात सब्जेक्ट ऊपर जो दिखा है, तो यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट का ऑप्शन दिखा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करना है, आप यहाँ पे आपको सब्जेक्ट का नाम दिखने लगेगा। उसके बाद आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट या रोल नंबर यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद कौन सा बोर्ड से आप एग्जामिनेशन पास की है, कौन सा स्टेट से पास किया, आप वहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद टेंथ का भी डिटेल पूछ रहा है, टेंथ में कि आपका टोटल नंबर कितना था, कितना आया है, परसेंटेज ऑटोमेटिक कैलकुलेट भी हो जाएगा। उसके बाद सीरियल नंबर ऑफ मार्कशीट जो टेंथ का वो आपको यहाँ पर डालना है। फिर उसके बाद पूछ रहा है कि कौन सा स्टेट से आप मैट्रिक पास किए हैं, कौन सा बोर्ड था, टेंथ का मार्कशीट भी अपलोड कर देना है। उसके बाद देखिएगा पासिंग सर्टिफिकेट भी है, तो यहाँ पे टेंथ का ही पासिंग सर्टिफिकेट डालना है। और यहाँ पे लिखा है कि अगर जिस भी केस में अगर पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है तो वो डायरेक्टली अपने मार्कशीट को ही अपलोड कर देंगे टेंथ का। उसके बाद ये कैप्चा को भरने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। तो चलिए इसको भी भरते हैं आगे।
तो यहाँ सब डिटेल भरने के बाद सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जो आपको इस प्रकार का दिख सकता है, या डायरेक्टली आपको कम्युनिकेशन डिटेल जो है आपका वहाँ पे चला जाएगा। तो कम्युनिकेशन डिटेल में आपको आपका अपना एड्रेस आपको भरना है, जिससे आपका गांव का नाम, उसके एड्रेस टू में आपका पोस्ट ऑफिस और थाना का नाम देना है। उसके बाद यहाँ देखिएगा स्टेट का सिलेक्शन करना है कि आप कौन स्टेट से बिलोंग करते हैं। पिन कोड पूछेगा वो आपको डालना है। आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन हो जाएगा यहाँ पर। और उसके बाद यहाँ पर आपको जिला जो आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके नीचे फिर आपको जो सेम एज परमानेंट एड्रेस है, अगर सेम आपका परमानेंट एड्रेस सेम है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है तो आपको यहाँ पर टिक करना है। अगर नहीं है तो फिर आपको अलग से इसका परमानेंट एड्रेस का डिटेल भरना है। उसके बाद आपको ना आपका जो फोटो है वो अपलोड करना सौ के बी से कम का, साइन अपलोड करना है सौ के बी से कम का। उसके बाद आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वो भी आपको अपलोड करना है। ये सभी को लगेगा, चाहे वो जनरल हो, चाहे ई डब्ल्यू एस हो, चाहे ओ बी सी हो, चाहे एस सी एस टी हो, आपको ये डालना ही डालना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे इस कैप्चा है, इस कैप्चा को यहाँ पर भरने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। तो सेव पे क्लिक करते ही आपके सामने फिर एक नेक्स्ट पेज ओपन होगा जो कुछ इस प्रकार का दिखेगा। आप आपको क्या करना है, आपको करंट अपॉर्चुनिटी जो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही करंट अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक कीजिएगा तो अब आपके सामने जो आपका जो वैकेंसी होगा वो आपको दिखने लगेगा, जो कि सत्ताईस जनवरी से स्टार्ट हुआ, यानी आज से, और दस फरवरी को लास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं टिक का ऑप्शन दिख रहा होगा, टिक पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो टिक पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन होगा, जहाँ आपको नीचे आइएगा तो आपको तीन साइन डिक्लेरेशन देखने को मिलेगा, आपको टिक क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अप्लाई now पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे अप्लाई now पे क्लिक करेंगे आपके सामने सबसे पहले आपका नाम पूछा जाएगा, तो <clears throat> आपका जो नाम होगा आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद आपके पापा का नाम पूछा जाएगा, आपका नेशनलिटी पूछेगा। उसके बाद आपका पहचान होगा, आपको पहचान यहाँ पे लिख देना होगा। और यहाँ पे स्टेट आपका जो है आपको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे साइन करने का ऑप्शन है, टिक करने का, टिक करके सेव और नेक्स्ट पे फिर आपको क्लिक करना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखेगा। फिर आपको यहाँ पर देखेंगे तो अब यहाँ पे जो इतना आपने पहले भरा था फॉर्म के अंदर पिछले वही आपको यहाँ पर टोटल दिखेगा। तो देख लीजिएगा सही से कि आपका सब कुछ डिटेल यहाँ सब कुछ भरा है कि नहीं सही है। अगर सब कुछ सही भरा है तो फिर आपको सही रखना है। उसका ट्वेल्थ का आपको यहाँ मार्कशीट देखेगा तो आपको उस पर खाली टिक करना है और यहाँ ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा कि आपका कितना नंबर आया है। उसी प्रकार से टेंथ का भी देख लीजिएगा अपना डिटेल कि आपका सब कुछ मार्कशीट सब कुछ भरा हुआ सही है कि नहीं भरा है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन देखेगा। आपको यहाँ इंग्लिश का भरना कोई ज़रूरी नहीं है, भरना है भरना है तो भरिए, वरना कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे फिर क्लिक करना है। उसके बाद आपको मिलिट्री रिकॉर्ड दिखेगा, तो अगर आपका मिलिट्री रिकॉर्ड इसमें कोई मिलता है, यानी कि पहले भी आप एसएसबी का कोई अटेंडेंट किए हैं इंटरव्यू, तो यहाँ पे यस या नो पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद पूछा कि आपने आर्म फोर्स पहले इसमें इनरोल किया है कि नहीं किया, आपको वो लिखना है। क्या आपने आर्म फोर्स पहले डिस्चार्ज कहीं से हुए हैं या निकल निकाल दिया गया है कि नहीं निकाला, वो लिखना है। तो इसे भी नो ही पे रहने दीजिएगा। अगर एनसीसी का सर्टिफिकेट होगा, सी सर्टिफिकेट, तभी यहाँ पे यस कीजिएगा, फिर उसका डिटेल डालिएगा। तो जो भी होगा आप यहाँ पे भर लीजिएगा। उसके बाद सेम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ दिखेगा, जहाँ पे आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पे दिखेगा, गाँव का नाम, post office, state, district, pin code. और उसके बाद नीचे आपका ईमेल आईडी और यहाँ पे मोबाइल नंबर सब कुछ आपको दिखेगा। उसके बाद फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अब आपको कुछ एडिट नहीं करना है, ना कुछ लिखना है। अगर कुछ गलती दिखता है तो फिर आप एडिट कर सकते हैं जाके हैं। उसके बाद मिसलेनियस पूछता है, ये भरना कोई ज़रूरी नहीं, फिर आपको डायरेक्टली नीचे आके यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ देखेंगे तो आपका जितने डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे वो सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिखने को मिलेगा। तो यहाँ लिखा हुआ ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि अगर किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट अगर रीडेबल नहीं यानी पढ़ा नहीं पढ़ पाते हैं, धुंधला पढ़ रह गया, तो आपको फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखने के लिए आपको व्यू डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते जाना है और यहाँ पर अपना सब कुछ एक बार वेरीफाई कर लेना है कि हाँ सब कुछ मेरा सही है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपका जो फॉर्म है वो आपको दिखेगा कि यहाँ पर कि आपको प्रीफरेंस यहाँ डालना, तो एक ही प्रीफरेंस आपको मिलता है, ये एक ही फॉर्म ही है एस एस सी I T करके। तो आपको इस पर क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप आपके सामने फिर एक नया पेज ओपन होगा जहाँ पे आपको फॉर्म को प्रीव्यू करने का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आप हर एक जो आपका जो पर्टिकुलर आपका पर्सनल डिटेल है वहाँ पे देख लीजिए सब कुछ सही है कि नहीं। एजुकेशन पर्टिकुलर आपका जो डिटेल है वो देख लीजिए सब कुछ सही है कि नहीं। मिलिट्री रिकॉर्ड भरना कोई ज़रूरत था नहीं, इसको छोड़ भी सकते थे। कम्युनिकेशन डिटेल देख लीजिएगा, मिसलेनियस को जरूरी नहीं था भरने का, डॉक्यूमेंट्स आपको अपने चेक कर लेना है। उसके बाद प्रायोरिटी आपका एक ही जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एस एस सी I T. उसके बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो फॉर्म होगा वो कंप्लीटली फिल हो जाएगा। और इस प्रकार से आपको पीडीएफ है जो आपके ईमेल पर चला जाएगा और आपको यहाँ पर दिख जाएगा डाउनलोड करने का ऑप्शन, आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और इस प्रकार से आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को।